अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Assam Krishi TV चैनल पर आप सभी का मेरे दिल से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। दोस्तों ये वीडियो एक rabbit ओनर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। एक्चुअली दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कुछ, अ, फूड्स का नाम शेयर करूंगा जो आपको बिल्कुल फ्री में मिलेगा। Natural Foods है, आपके घर में ही है, आपके घर के आसपास ही है, जो आप नहीं जानते हैं कि वो अपने rabbit के लिए सेफ है। अगर आप लोग मुझे ट्रस्ट करते हैं तो कृपया करके इस वीडियो को अंत तक देखते रहे। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं कुछ कहना चाहूंगा। अगर आप, आपको कह रहा हूं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल का वीडियो रोज देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने में थोड़ी ना पैसा लगता है। हाँ, वीडियो को एक लाइक भी कर देना। बाय the way, चलिए हम इस वीडियो को चालू शुरू स्टार्ट करते हैं। Welcome back to our channel. तो जो भी मैं फूड्स का नाम बताऊंगा दोस्तों वो आपके घर के आसपास ही मिलेगा, आपके घर पर मिलेगा, बिल्कुल फ्री में, बिल्कुल Natural Foods है, ठीक है। तो सबसे पहला जो फूड्स का नाम है दोस्तों वो है धनिया के पत्ते। I think बहुत सारे लोग जानते हैं कि, अ, हम अपने खरगोश को धनिया के पत्ते खिला सकते हैं, बट वीडियो को आप स्किप मत करें। नेक्स्ट है सरसों के पत्ते। तो आप अपने खरगोशों को, अ, धनिया के पत्ते और सरसों के पत्ते खिला सकते हैं। और ये गर्मियों के सीजन में, अ, थोड़ा कम खिलाए, क्योंकि ये खिलाने से खरगोश की बॉडी में, ठीक है, अ, टेम्परेचर मतलब हीट पैदा होते हैं। दोस्तों नेक्स्ट है तुलसी के पत्ते। आप अपने खरगोश को तुलसी के पत्ते खिला सकते हैं, ये एंटीऑक्सीडेंट है, खरगोश को कैंसर होने से बचाएगा। नेक्स्ट है पुदीने के पत्ते। एंड आप अपने खरगोशों को मानी मुनि के पत्ते भी खिला सकते हैं, जो मानी मुनि प्लांट्स है, ठीक है, वो आप अपने खरगोश को खिला सकते हैं। नीम के पत्ते खिला सकते हैं, नारियल के पत्ते खिला सकते हैं, आम के पत्ते खिला सकते हैं, कटहल के पत्ते खिला सकते हैं, बैम्बू लिप्स मतलब बांस का पत्ता खिला सकते हैं, अमरूद के पत्ते खिला सकते हैं, मक्के के पत्ते खिला सकते हैं, तरबूज के पत्ते, खरबूज के पत्ते आप अपने खरगोश को खिला सकते हैं। लेकिन दोस्तों ध्यान रखें कि खरगोश का जो मेन डाइट है वो है, अ, ग्रास एंड हे, मतलब घास और सूखी हुई घास, यही खरगोश का मेन डाइट है। नेक्स्ट है गंध गोभी के पत्ते, अ, पत्ता गोभी के पत्ते, फूल गोभी के पत्ते, मूली के पत्ते, ब्रोकोली के पत्ते। तो ये सब कुछ खरगोश के लिए सेफ है, बट आप अपने खरगोश को लिटिल अमाउंट में हफ्ते में सिर्फ एक या दो दिन ही खिला सकते हैं। ज्यादा मात्रा में खिलाने से, अ, खरगोश का लूज मोशन हो सकता है, पेट में गैस हो सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट है गाजर के पत्ते। तो गाजर भी rabbit के लिए सेफ है, लेकिन गाजर के जो पत्ते हैं वो भी rabbit के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। दोस्तों आप अपने खरगोशों को लौकी के पत्ते, कद्दू के पत्ते खिला सकते हैं, इसमें ढेर सारा फाइबर मिलते हैं। चुकंदर के पत्ते खिला सकते हैं, शलजम के पत्ते खिला सकते हैं, जुखनी के पत्ते खिला सकते हैं, ककुम्बर के पत्ते खिला सकते हैं, मेथी आप अपने खरगोशों को खिला सकते हैं। दोस्तों मैं बहुत सारे पत्ते के बारे में बताया। अगर आपके मन में इस टॉपिक को लेकर कोई भी क्वेश्चन है, मतलब ये इस पेड़ों के पत्ते हम खिला सकते हैं या नहीं, कमेंट करके क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई जरूर करूंगा। तो दोस्तों वीडियो को यहाँ पर ही खत्म करना चाहता हूँ। मिलते हैं हम दूसरा कोई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप लोग खुश रहें, मस्त रहे और इस चैनल के साथ जुड़े रहे। खुदा हाफिज।
दोस्तों, मैं कभी भी नहीं चाहता कि आपका जो खरगोश है वो बीमार पड़े, इसलिए आप अपने खरगोशों को टोमेटो के पत्ते और पोटैटो के पत्ते कभी भी ना खिलाइए।